हेलो दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे Bihar Police के लिए काफ़ी जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होगा जो कि आपका मॉडर्न हिस्ट्री से होगा, जिससे कि मॉडर्न हिस्ट्री जो है आपका सभी एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। तो जो 2023 का जो एग्ज़ाम होने वाला है दिसंबर से, उसके लिए जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पूरे जो है मॉडर्न हिस्ट्री से। आप लोग जो है इस वीडियो को पूरे अंत तक देखिएगा और यदि चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए पहला क्वेश्चन है, चौरी चौरा कांड कब हुआ? तो चौरी चौरा जो कांड है ये कब हुआ था? तो ये आपका 5 फरवरी 1922 को हुआ था। कहाँ कब हुआ था? 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर जिले, उत्तर प्रदेश में एक जिला है जिसका नाम है गोरखपुर। गोरखपुर जिले के चौरी चौरा नामक स्थान पर जो है यह घटना हुई थी। असहयोग आंदोलनकारियों ने क्रोध में आकर के थाने में आग लगा दी, जिससे एक थानेदार 21 पुलिसकर्मी, यानी एक थानेदार और 21 पुलिसकर्मी को जिंदा जला दिया। यानी कुल मिलाकर के कितने पुलिसकर्मी हो जाएंगे? तो 22 पुलिसकर्मी हो जाएंगे जिन्हें जिंदा जला दिया गया था। मृत्यु, इन सभी को जो है जलाने के दौरान मृत्यु हो गई। इस घटना से दुखित होकर गांधी जी 11 फरवरी, 11 ये डेट याद रखिएगा, 11 फरवरी 1922, 11 फरवरी 1922 को जो है असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया। इस समय महात्मा गांधी वारदौली में थे। कहाँ थे? वारदौली में इस समय महात्मा गांधी थे और वहीं से अपने आंदोलन को क्या किए? तो स्थगित कर दिए। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एच एच आर एस की स्थापना कब हुई? तो एच आर एस की जो स्थापना है ये कब हुई थी? तो ये आपका हुआ था, ये हुआ था 1924 में। कब हुआ था? इसकी स्थापना जो है 1924 में हुआ था। और इसकी स्थापना कौन किए थे? तो ये किए थे सचिंद्र सन्याल। कौन किए थे? सचिंद्र सन्याल कानपुर में किए थे। कहाँ किए थे? कानपुर। और कानपुर जो है किस नदी के किनारे स्थित है? तो कानपुर जो है आपके गंगा नदी के किनारे स्थित है। और भग भगत सिंह ने 1928 में, कौन? भगत सिंह। भगत सिंह ने 1928 में जो है दिल्ली में, दिल्ली में कहाँ? दिल्ली में फिरोज शाह कोटला मैदान, याद रखिएगा फिरोज शाह कोटला मैदान। कौन सा मैदान? फिरोज शाह कोटला मैदान में इन्होंने हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना किए थे। कौन किए थे? भगत सिंह 1928 में। कहाँ किए थे? फिरोज शाह कोटला, कोटला मैदान में। और क्या चीज़ का स्थापना किए थे? तो Hindustan socialist, Hindustan socialist republic association यानी एच एस आर ए की स्थापना कौन किए थे? तो ये किए थे आपका भगत सिंह। और कब किए? 1928 में। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन में किसे गिरफ्तार किया गया? तो सर्वप्रथम जो असहयोग आंदोलन में जो है गिरफ्तार किया गया था वो किया गया था आपको मोहम्मद अली को। किसे किया गया था? मोहम्मद अली। यानी इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
जबकि जो है मोहम्मद अली, कौन? Mohammad Ali, Mohammad Ali Jinnah, Annie Besant, Annie Besant, Bipin Chandra Pal, कौन? बिपिन चंद्र पाल। ये लोग जो है असहयोग आंदोलन से सहमत नहीं थे, यानी ये जो है कांग्रेस को, अतः उन्होंने क्या किए, कांग्रेस को जो है छोड़ दिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जालियांवाला बाग में जम जमुना लाल बजाज बजाज ने कौन सा उपाधि त्याग दिया? तो जमुना लाल बजाज जो है कौन सी उपाधि को त्याग कर दिए, कौन से आंदोलन? जालियांवाला बाग जैसे ही हुआ तो उन्होंने कौन सा उपाधि को त्याग कर दिए? तो ये राय बहादुर की उपाधि, इन्हें कौन सी उपाधि मिला था? तो राय बहादुर की जो उपाधि मिला था उन्हों उन्होंने इसका क्या कर दिए, त्याग कर दिए। इसमें जो है और बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने अपना त्याग किए थे, जैसे कि शंकर नायर। कौन थे? शंकर नायर ने वायसराय की कार्यकारिणी जो है इसका त्याग कर दिए। कौन कर दिए? शंकर नायर। जबकि महात्मा गांधी, महात्मा गांधी ने कैसर ए हिंद, महात्मा किसकी उपाधि त्याग दिए? तो कैसर ए हिंद, कैसर ए हिंद की उपाधि कौन त्याग दिए? महात्मा गांधी त्याग दिए। जबकि रविंद्रनाथ टैगोर, कौन? रविंद्रनाथ टैगोर ने सर की उपाधि का त्याग कर दिए थे। ये सभी लोग जैसे ही जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ इन्होंने अपनी उपाधियों से त्याग दे दिए। जैसे कि जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ कब था? तो ये आपका तेरह अप्रैल, कब हुआ था? तेरह अप्रैल 1919 को जो है जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। लेकिन इसका सही आंसर कौन सा होगा? तो ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिलाफत दिवस कब मनाया जाता है? तो खिलाफत दिवस जो है ये कब मनाया जाता है? देखिए खिलाफत आंदोलन जो है ये कब मनाया जाता है? तो ये आपका 17 अक्टूबर 1919 से मनाया जाता है। कब? 17 अक्टूबर। ये जो एक खलीफ खलीफा आंदोलन था जो कि अपने भारत में भी चला चला था, तो ये टर्की, टर्की के जो मुसलमान थे उसके लिए ये आंदोलन चलाया गया था जिसका नाम खिलाफत आंदोलन था। नेक्स्ट है, असहयोग आंदोलन कब आरंभ हुआ? तो असहयोग आंदोलन जो है ये कब आ, कब जो है प्रारंभ किया गया इसे? इसका प्रारंभ जो है एक अगस्त, कब किया गया था? एक अगस्त 1920 को किया गया था। कब किया गया था? एक अगस्त 1920 को जो है इसका प्रारंभ किया गया था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कौन किए थे? तो ये करने वाले थे महात्मा गांधी। कौन थे? महात्मा गांधी। महात्मा गांधी जो है इस आंदोलन को प्रारंभ किए थे, लेकिन इसी आंदोलन के दौरान जो है चौरा चौरी कांड हो जाता है। कौन सा कांड हो जाता है? चौरी चौरा कांड हो जाता है, जिसके कारण इस आंदोलन को जो है स्थगित करना पड़ता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर नहीं आंदोलन किसने चालू किया? तो कर नहीं आंदोलन जो है ये कौन चालू किए थे? कर नहीं आंदोलन जो है महात्मा गांधी चालू किए थे। कौन किए थे? महात्मा गांधी। और ये कब किए थे? तो ये जो है आपका 1918 कब? 1918 में जब गांधी जी जो है गुजरात के खेरा में गए, कहाँ गए? खेरा में गए, तो वहाँ इन्होंने आंदोलन चालू किया, कर नहीं आंदोलन। कौन सा? कर नहीं आंदोलन चालू किया था। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल गंगाधर तिलक ने गणपति महोत्सव कब प्रारंभ किए? तो बाल गंगाधर तिलक जो है महाराष्ट्र क्षेत्र के थे। कहाँ के थे? महाराष्ट्र क्षेत्र, महाराष्ट्र क्षेत्र के थे। और इन्होंने अठारह सौ तिरानवे में, अठारह सौ तिरानवे में गण, अठारह सौ तिरानवे में जो है शुरू किया था। और अठारह सौ पंचानवे में, अठारह सौ पंचानवे में जो है शिवाजी महोत्सव प्रारंभ किए। कौन सा? शिवाजी महोत्सव, क्योंकि ये भी जो है, ये भी जो है कहाँ के थे? तो ये भी महाराष्ट्र के थे, जिनके कारण इनका जो है काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गया और इन्हें भी लोग जानने लगा। तो अठारह सौ तिरानवे में कौन सा हुआ था? तो ये गणपति महोत्सव हुआ था। और अठारह सौ पंचानवे में कौन हुआ था? तो ये शिवाजी महोत्सव। ये कौन सा? शिवाजी महोत्सव। और ये कौन सा? गणपति महोत्सव। तो इसका सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आमार सोनार बांग्ला का लेखक कौन है? तो आमार सोनार बांग्ला जो है इसका लेखक कौन है? आमार सोनार बांग्ला का जो लेखक हो जाएगा वो आपका कौन सा हो जाएगा? रविंद्रनाथ ठाकुर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? रविंद्रनाथ ठाकुर। रविंद्रनाथ ठाकुर ने जब स्वदेशी आंदोलन चल रहे थे, कौन से आंदोलन? स्वदेशी आंदोलन जब चल रहे थे, तो इसी दौरान जो है रविंद्रनाथ ठाकुर ने अपना प्रसिद्ध गीत, कौन सा प्रसिद्ध गीत? आमार सोनार बांग्ला लिखा। बाद में यही गीत बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत हो जाएगा। तो ये भी याद रखिएगा कि बांग्लादेश का ये क्या हो जाएगा? बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत है। क्या है? बांग्लादेश का जो ये जो है राष्ट्रीय गीत है कौन सा? आमार सोनार बांग्ला। इसका लेखक कौन है? तो रविंद्रनाथ ठाकुर इसका लेखक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन थे? तो बंगाल विभाजन के समय जो है वायसराय कौन थे? तो ये आपका लॉर्ड कर्जन थे। कौन थे? Lord Curzon. बंगाल विभाजन जो है ये हुआ कब था? तो बंगाल विभाजन आपका हुआ था, बंगाल विभाजन जो है ये आपका 16 अक्टूबर, कब हुआ था? 16 अक्टूबर 1905। कब हुआ? 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल विभाजन हुआ था। जबकि इससे पहले जो है 7 अगस्त, कब? 7 अगस्त 1905, 7 अगस्त 1905 को जो है बंगाल के टाउन हॉल, कहाँ? बंगाल के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई। उसके बाद जो है 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल विभाजन किया गया। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्ण स्वराज की मांग किसने की? तो पूर्ण स्वराज की जो मांग है वो किसने किया था? पूर्ण स्वराज की मांग जो है कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन, कहाँ हो रहा था उस समय अधिवेशन जो है कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन हो रहा था, उसी समय जो है पूर्ण स्वराज का अपना लक्ष्य घोषित किया गया। इस अधिवेशन की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू कर रहे थे। कौन कर रहे थे? जवाहरलाल नेहरू कर रहे थे। इस, इस अधिवेशन का अध्यक्ष थे। इकतीस दिसंबर, कब? इकतीस दिसंबर उन्नीस को रात 12 बजे, कितना बजे? रात 12 बजे जवाहरलाल नेहरू ने रावी नदी, नदी कौन सा था? रावी नदी के तट पर नवगृहीत तिरंगे झंडे को फहराया। इसी अधिवेशन में 26 जनवरी 1930 को प्रथम स्वाधीनता दिवस मनाया गया, स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाया गया। निश्चय किया गया कि इसी के साथ प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी, कब? प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को स्वतंत्र दिवस के रूप में मनाए जाने की परंपरा शुरू हुई थी। कब हुई थी? तो ये इसी टाइम हुई थी 1930 में। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? जवाहरलाल नेहरू, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय किसान सभा का गठन कब हुआ? तो अखिल भारतीय किसान सभा का जो गठन है ये कब हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, 1936 में हुआ था। कब हुआ था? 1936 में हुआ था। इसका जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? तो अध्यक्ष इसका थे, इसका जो थे वो थे सहजा, स्वामी सहजानंद। कौन थे? स्वामी सहजानंद। व महासचिव एन जी रंगा। कौन थे? एन जी रंगा भी जो है इनके कौन थे? इनके अध्यक्ष थे। तो ये दोनों इनके अध्यक्ष थे। और ये हुआ कब था? तो 1936 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ? तो प्रथम जो गोलमेज सम्मेलन हुआ था ये कब हुआ था? तो ये आपका 1930 में हुआ था और दूसरा 1931 में और तीसरा 1932 में हुआ था। जबकि दूसरा में जो है महात्मा गांधी भी भाग लिए थे, जबकि भीमराव अंबेडकर जो है ये तीनों सम्मेलन में भाग लिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ? तो भारत छोड़ो आंदोलन जो है ये कब हुआ था? तो ये आपका हुआ था 1942 में। कब हुआ था? 1942 में। और इसको स्टार्ट करने वाले कौन थे? तो इसके, इसको जो स्टार्ट करने वाले थे वो आपका महात्मा गांधी थे। कौन थे? महात्मा गांधी। और ये हुआ कब था? तो ये आपका 9 अगस्त, कब प्रारंभ किया गया था? 9 अगस्त 1942 को जो है प्रातःकाल ही गांधी जी एक कांग्रेस के अन्य सभी महत्वपूर्ण नेता को गिरफ्तार कर लिया गया। गांधी जी को पूना के आगा खां, महात्मा गांधी को कहाँ रखा गया? पूना के आगा खां जेल में रखा गया। कहाँ रखा गया? आगा खां महल में इन्हें जो है गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि कार्यकारिणी के अन्य सदस्य को भी जो है गिरफ्तार कर लिया, जैसे कि सरोजनी नायडू, सरोजनी नायडू एवं कस्तूरबा गांधी। सरोजनी नायडू और कस्तूरबा गांधी को जो है आगा खां पैलेस में ही रखा गया था। जवाहरलाल नेहरू को अल्मोड़ा जेल में, कहाँ? जवाहरलाल नेहरू को जो है अल्मोड़ा, कौन सा? अल्मोड़ा, अल्मोड़ा जेल में रखा गया। जबकि राजेंद्र प्रसाद को बांकेपुर, कहाँ? राजेंद्र प्रसाद को जो है कहाँ रखा गया? बांकीपुर जेल में रखा गया। कहाँ रखा गया? बांकीपुर जेल में। ये चीज़ याद रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा पूछ लेता है। जबकि मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद को बांकुरा जेल में, कहाँ रखा गया? बांकुरा जेल में। किसे रखा गया? अब्दुल कलाम आज़ाद को बांकुरा जेल में रखा गया। और 6 मई 1944 को गांधी जी को जेल से छोड़ा गया था। तो इसका सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सुभाष चंद्र बोस को, बोस का जन्म कब हुआ? तो सुभाष चंद्र बोस का जो है जन्म कब हुआ था?
देखिए सुभाष चंद्र बोस का जो जन्म हुआ था वो आपका तेईस जनवरी अठारह सौ तिरानवे को हुआ था। कब हुआ था? तेईस जनवरी अठारह सौ तिरानवे, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है इसका बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस कब मनाया गया? तो प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस जो है ये आपका कब मनाया गया था? तो इसका सही आंसर जो होगा वो 16 अगस्त हो जाएगा। कब हो जाएगा? मुस्लिम लीग ने अपना सीधा जो कार्रवाई यानी प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस जो मनाया वो 16 अगस्त 1946 को मनाया गया था। कब मनाया गया था? 16 अगस्त 1946। जबकि ये पहली बार जो मनाया गया था ये बंगाल में मनाया गया था। कहाँ मनाया गया था? बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? तो इंकलाब जिंदाबाद का जो नारा है वो आपका भगत सिंह दिए थे। कौन दिए थे? भगत सिंह, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को किसने महात्मा कहा? तो महात्मा गांधी को जो है महात्मा कहने वाले व्यक्ति कौन था? तो उसका सही आंसर हो जाएगा, तो इसका सही आंसर जो है आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, यानी रविन्द्रनाथ टैगोर जो है इन्हें सबसे पहली बार महात्मा कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्धि आंदोलन के नेतृत्व करने वाले कौन थे? तो शुद्धि आंदोलन जो है इसका नेतृत्व करने वाले कौन थे? तो वो आपके थे स्वामी दयानंद सरस्वती। कौन थे? स्वामी दयानंद सरस्वती, यानी ऑप्शन नंबर डी जो है इसका बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना किसने किया? तो अखिल भारतीय हरिजन संघ जो है इसकी स्थापना कौन किए थे? तो इसकी स्थापना करने वाले थे महात्मा गांधी। कौन किए थे? महात्मा गांधी, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है इसका बिल्कुल राइट है। तो ये आपका ट्वेंटी का ट्वेंटी क्वेश्चन था जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यदि आप लोग प्रीवियस क्वेश्चन बनाते होंगे तो काफ़ी ज़्यादा इस तरह का क्वेश्चन मिलता होगा जो कि मॉडर्न हिस्ट्री से होगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।